नमस्कार दोस्तो, ट्रॉक्टॉक्स के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं महिंद्रा की नई BS6 कंपलेंट सुपरो मिनिवैन एम्बूलन्स विरेंट के बारे में दोस्तो आप सबको पता ही होगा कि कोरोनावाइरस के इस सिनेरियो में एम्बूलन्स कौनसा मेजर रोल प्ले कर रही है तो सबसे पेले इन सभी एम्बूलन्स और एम्बूलन्स ड्राइवर्स को एंड एम्बूलन्स में जो काम जितने भी लोग करते हैं सभी को ट्रक टॉक्स का सलाम तो दोस्तो आप लोगों को मालूम ही होगा कि सिनेरियों में ambulance वाले और ambulance concept रकार का hard work कर रहे है तो दोस्तो यह जो गाड़ी है महिंद्रा की नई पेश्करश है महिंद्रा Supra Ambulance और दोस्तो यह जो गाड़ी है काफी compact है size में काफी छोटी है तो जो छोटी छोटी गलिया होती है बारिक बारिक रस्ते होते है बड़े बड़े शेयरों में जो छोटी चोटी गलिया होती है उनमें जाने के लिए गाड़ी काफी काबिल है और दोस्तो इस गाड़ी को BS6 Component Engine के साथ महिंद्रा ने हाली में launch के है, तो इस वीडियो में हम इस गाड़ी के price, detail specifications और features के बारे में जानेंगे, तो दोस्तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे बेले जानते हैं इस गाड़ी में मिलने वाले variants की दोस्तो इस गाड़ी में दो variants आते हैं LX और ZX, आसान भाषा में LX जो है वो base model आप कह सकते हैं और ZX जो है टॉप variant कह सकते है LX variant में आपको manual steering और non-AC मिलेगा मींस ये बिना AC की गाड़ी है, with manual steering और जो ZX गाड़ी है, top model वो गाड़ी जो है, वो आपको, मींस उसमें AC भी मिलेगा, और power steering भी मिलेगी तो दोनों काड़ी हो के pricing में थोड़ा सा difference है, मैं आपको Mumbai की एक showroom price बता देता हूँ दोस्तो, जो LX variant है, उसकी Mumbai में एक showroom price शुरू होती है 6,93,352 रूपीज से, यानि कि मान के चले की 6,94,000 से LX variant की price शुरू होती है insurance और बाकी की चीज़े मिला कर on-road price कुछ अलग हो सकती है इस चीज़ का ध्यान दिजेगा और दोस्तो, अधिक जानकर ये के लिए आप महिंद्रा के नजदिकी showroom अथवा dealership में विजिट कर सकते हैं आए जानते हैं, महिंद्रा सूपरो ये जो पावर और टोर्क को कॉंबिनेशन है इस गाड़ी को टॉप स्पीड देता है 95 किलोमेटर पर आवर की जो काफी बढ़िया है दोस्तो, गेरबोक्स की बात करें तो इस गाड़ी में लगा है 5-speed manual, synchronized type gearbox, single plate dry clutch के साथ इस गाड़ी में आगे वाल एक्सल पर मेक फर्सन स्टर्च type coil spring suspension दिया गया है और पीछे वाल एक्सल पर leaf spring type suspension दिया गया है तो दोस्तो, ये जो combination है coil spring और leaf spring का काफी एक smooth journey provide करता है इस गाड़ी में आगे वाल एक्सल पर disc brakes और पीछे वाले एक्सल पर drum brakes दिये गये है जो make sure करते है कि गाड़ी की stopping ability अच्छी हो आईए जानते है Supra Ambulance की कुछ खास होबियों के बारे में दोस्तो, इसकी सबसे बहतेरिन को भी जो है वो इसका small dimension और compact size ये काफी छोटी size की गाड़ी है तो means all the best तो दोस्तो, बात करते हैं और features की तो compact size तो होई गया है, उसे के साथ-साथ इसमें foldable structure with prolly दी गई है ताकि patient को आसनी से अंदर और बाहर हम transfer कर सके, उसे के साथ-साथ first aid kit, caught structure with IV hook rod oxygen cylinder का provision भी इसमें किया गया है उसे के साथ-साथ-साथ अंदर means आग लगीने की शक्यता कम हो उस material के interior is इसमें दिये गए है and LED roof light interior में दिया गया है ताकि अंदर का जो वातावरे ने अच्छा हो और patient को comfortable रहे और अंदर का brightness बना रहे है उसे के साथ-साथ-साथ-साथ antibacterial vinyl floor mat इसमें दी गई है fire extinguisher और retro reflective decals as per AIS 125 norms यहनि कि जो तो AIS 125 norms है government के उसके हिसाब से जो इसके बाहर की टेपिंग है yellow और red color की आप देख सकते है ambulance name return होता है वो उसके हिसाब से आपको company fitted दिया गया है and 75% window frosting दी गई है ताकि बाहर के लोगों को अंदर का जादा ना दिखे and company fitted 3 tone siren with certified beacon light जो उपर आप देखते है siren वो आपको दिया गया company fitted तो आपको बाहर से कुछ external fitment करके अधिक खर्चा करने की जरूरत इसमें नहीं है सिधा delivery लिके आप सिधा use पे गाड़ी को लागा सकते है जैसा कि मैंने आपको पहले बात है गाड़ी में आपको दो variants available है पहला है LX variant और दूसरा है ZX variant दोस्तों दोनों variant में फरक ये है कि LX variant non AC variant है और इसमें आपको manual steering मिलेगी and ZX variant एक top variant आप कह सकते हो उसमें आपको air conditioning यानि कि AC और power steering दी गई है तो आप आपके application और इस्तमाल और uses के अनुसार इन दोनों में से एक choose कर सकते है आए जोस्तों बात करते है इस गाड़ी के वजन और आयाम यहनिकी weights and dimensions के बारे में गाड़ी की जो overall length है वो है 3.8 meters, width है 1.54 meters और गाड़ी की overall height है 1.92 meters इस गाड़ी का wheelbase है 1950 mm और ground clearance है 173 mm का दोस्तों, AC आपको ZX variant में मिलेगा और LX variant में आपको non AC दिया गया है and power steering आपको ZX variant में मिलेगा और LX variant में आपको manual steering दी गई है इस गाड़ी में आपको 33 liters का diesel fuel tank दिया गया है and इस गाड़ी में 155 R13 8 ply rating के tires आपको दिये गया है दोस्तों, Mahindra Supra Ambulance पर आपको 2 साल या 60,000 km की warranty कंपणी के योर से दी गई है तो truck talks देखने वाले मेरे सभी प्रिया दोस्तों ये थोड़ा वीडियो में ने अलग तरह से try किया normal हमारी वीडियो से तो दोस्तों, सबसे पहली बात जितने भी हमारे ambulance drivers, ambulance operators इंडिया में है उन सभी को truck talks का सलाम क्योंकि ऐसी coronavirus की बरिस्तिते में वो अपनी service बहती बढ़िया तेरिके से दे रहे है तो दोस्तों, कैसी लगी आपको Mahindraki Supra Ambulance मुझे नीचे comment section में ज़रूर बताना दोस्तों, commercial vehicle से जूड़ी हर नई news और information पाने के लिए आप हमारे instagram id truck talks official को follow कर सकते है वहाँ बर हम Delhi means news और information पोस्ट करते रहते है तो दोस्तों, वीडियो को like button दबाना ना बूलना मैं मिलता हूँ आपको ऐसी किसी गाड़ी के साथ अगली वीडियो में तब तक के लिए देखतरी ये ट्रिपले डायकस्तें व्लोक्स ट्रॉक्स टॉक्स spreading all the love about trucks जैन